दो सौ साठ की स्पीड से
दो सौ साठ
किलोमीटर प्रति घंटा, एक मिनट में पंद्रह किलोमीटर जा रहा है।
दो सौ साठ किलोमीटर। ये दो पहिए तो उस डीजल टैंकर के जहां पे
गाड़ी के आगे नीचे थे, बहुत मजबूत रहे यू. दस दस इंची वे है भाई।
rolls royce है यार, मजाक थोड़ी है, जो बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन रहे। एक्चुअली इसका मैं पूरा इंसिडेंट बताऊं आपको, ये एक्सीडेंट हुआ कैसा है अकॉर्डिंग टू एन एच ए आई वाले। तो ये गाड़ी आ रही थी भाई इधर से,
चार थे इसमें, चार बंदे थे, चार जने।
चार जने थे
एक दो तीन चार पाँच छः।
और भाई ये बारह सिलेंडर इंजन था। ये देख लो, एक दो तीन चार पाँच छः, और वहां से गिनो एक दो तीन चार पाँच छः। अब सिलेंडर इंजन होगा तो वो तो भाई साहब दो सौ साठ या तीन सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार भी पकड़ ही लेगा। Hello Bhai, मैं Arun Panwar। वो कहते हैं ना भाई, जब टाइम आता है तो भाई चाहे ROLLS ROYCE में बैठ लो चाहे मारुति एस्प्रेसो में बैठ लो, भाई होनी पक्की होती है। अब आप हाईएस्ट टू हाईएस्ट सेफ्टी में कौन सी गाड़ी मान लोगे कि सबसे सेफेस्ट कौन सी है? वोल्वो आती है या एकदम लग्जूरियस में जाओगे तो ROLLS ROYCE से ऊपर तो कुछ नहीं होगा। ROLLS ROYCE का हाल आज आप देख लो भाई, हमारे सामने ये ROLLS ROYCE आग लगी हुई पड़ी हुई है। इसका आपको भरोसा नहीं हो रहा तो आप इसके फेंडर से देख लो, आप इसके अलॉय व्हील से देख लो। भाई साहब सोलह करोड़ रुपए की गाड़ी, ये जो लोग हैं एन एच ए आई की ये बता रहे हैं, यहाँ पे जली हुई हालत में आप देख रहे हो भाई, सीट से लेके इसकी कुछ नहीं बची। तो कहते हैं ना कि मारुति सेफ नहीं है, वो सेफ है, ROLLS ROYCE सेफ है, मर्सिडीज सेफ है, राख बन गया राख राख। ये देखो पूरा राख बन रखी है भाई। मतलब
तो चढ़ जाए बिना टूट
आप क्वालिटी देखो, बिल्ड क्वालिटी ये देखो, देखना फेंडर की, चढ़ना भैया आप भी चढ़ना, देखो
ना बैठ रहा बिल्कुल भी ना। भाई साहब गाड़ी जे कमाल है।
भाई इतनी हैवी बिल्ड क्वालिटी के साथ आ रही है, इसके लिए हाल है इसके, देख रहे हो आप। और इतनी लंबी है ना, देखो भाई अगर आपको कैमरे से समझ नहीं आ रहा तो इतनी लंबी यहाँ पे टायर देखो भाई साहब कितने मोटे, जल के एकदम राख। ये आपने भी न्यूज सुनी होगी, एक ROLLS ROYCE की टक्कर हुई है ट्रक से। अगर मैं आपको ट्रक दिखाना चाहूँ अभी इधर लेके चलूंगा। यहाँ पे ट्रक के जो बंदे थे वो दोनों एक्सपायर हो गए, के बच गए भाई। अगर ROLLS ROYCE में भी ना बचे फिर तो थोड़ा सा दिक्कत है। अब देख लो ये कितनी स्पीड पे होगी है, क्या हुआ होगा कि ये गाड़ी की हालत है। ROLLS ROYCE आप समझ रहे हो, जो रईस से रईस आदमी होगा वो इसको ऑन करता होगा। और अभी ये राख लियो हाथ में, मैंने अभी लीमो तो थोड़ा वैसा आया कि अभी हड्डी वड्डी तो ना आ गई हो कोई।
ना हड्डी बड्डी ना कुछ ना, या के वही है।
भाई जल के राख हो गई, ये जल के राख हो गई है भाई। ROLLS ROYCE है, इधर से आइए एक बारी भाई, कितनी बड़ी गाड़ी सब कुछ इसका खत्म। ये फेंडर देखिए इसका सारा, ये देखो ROLLS ROYCE का। देख के ना भाई सच बताऊं तो और दिल में थोड़ा ऐसे होता है ना, आपको बैकग्राउंड में नॉइज आ रही होगी, स्क्रीन की आ रही होगी, क्योंकि ये डीजल टैंकर को उठाने आए हैं।
तो वो देख लो तो कति अलग टूटा पड़ा।
अभी मैं आपको इसको भी हालत दिखाऊंगा, लेकिन आप देखोगे इसका ये अलॉय व्हील, इसका एक्सल वेक्सल देखिए भाई कितना भारी भरकम। ये इसका अलॉय व्हील भाई कम से कम भी बीस बाईस इंच का दिख रहा है। अरे इसमें भी पांच नट है, <laughs> ROLLS ROYCE में पांच नट है भाई, हमारे एंडेवर में छह नट आते हैं। गाड़ी को कोई पहचान नहीं सकता कि ये कौन सी गाड़ी है। भाई साहब इतने हैवी एक्सीडेंट के बाद भी, इतना सब झेलने के बाद भी स्टिल इसकी चेसी एकदम सेफ सी रखी है। ये देख लो सारा कुछ इसका एकदम सेफ सा रखा है। That's your Rolls Royce. मुझे लगता है ROLLS ROYCE के सबसे भयंकर एक्सीडेंट ही दुनिया में ये हुआ होगा जहाँ पे गाड़ी जल गई हो। ये देखो ये वाला पार्ट हो एकदम,
अरे ये नॉर्मल सी गाड़ी होती ना, नहीं भिज जाती है ना,
हाँ वो फिर तो कोई नॉर्मल होती ना मारुति वारुति, वो तो फिर तो हद है, ये पूरा प्रॉपर लोहा पूरा बचा बैठा है। और अगर इसमें आग ना लगती ना तो बच भी जाते इसमें लोग बाग, मतलब बच भी जाती गाड़ी, रिपेयर भी हो जाती, हो भी सकता है।
बस वजह से हुई है गाड़ी तो बच जाती, कुछ रिपेयर हो एक्सल ही सेम है।
टायर ही देख लो कितने मोटे मोटे हैं यार। यहाँ पे इसका इंजन भाई, इंजन तो सेफ खड़ा है, इंजन सेफ है हमारा यहाँ पे।
और सिलेंडर
और एक और चीज आई है, ये चीज पड़ी है सर ट्रक की, ये ट्रक की पड़ी हुई है, ट्रक से इसकी टक्कर हुई है ROLLS ROYCE की।
हाँ फ्रंट एक्सल है।
ये देखिए ये दो पहिए तो उस डीजल टैंकर के जहाँ पे भाई हमारे वो लगे हुए हैं उसको करने में ठीक ठाक, क्योंकि भाई ROLLS ROYCE तो जल गई, पूरी खाक हो गई, उसका कुछ नहीं बचा, उसमें तो कुछ है ही नहीं उठाने उठाने लायक। अब ये बरसों तक यहीं गलती रहेगी। देख लो ROLLS ROYCE की जो राख है वो बन के यहीं पे पड़ी रहेगी सालों साल, जन कितने सालों तक चलती रहेगी, कुछ नहीं बचा। इतने करोड़ों की वैल्यू में जब गाड़ी लेते हैं लोग तो एक एक्सीडेंट हुआ नहीं, सब जलकर खत्म हो जाता है। जमीन वमीन लेते हैं तो कुछ नहीं होता। खैर मैं अपना प्रोस्पेक्टिव बता रहा हूँ, लेकिन जिस बंदे पे ROLLS ROYCE जिनकी ये होगी, I wish वो जल्दी ठीक हो जाए, जल्दी से स्वस्थ हो जाए। बट रियली में यार देख के थोड़ा अजीब सा लगता है। देखो पूरा एक्सल ट्रक का, और ट्रक में यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली दो इसमें ट्रक चालक थे, वो एक्सपायर हो गए, भगवान उनकी आत्मा को शांति दें। और भाई the economic times के अकॉर्डिंग इसकी सी सी टी वी फुटेज भी अलीपुर में कैप्चर की गई, जो कि हरियाणा में पड़ता है, सोना से आगे गुड़गांव के बीच में। तो बताया जा रहा है कि वहां से जब ये चढ़ी है गाड़ी तो इसने बारह मिनट में चालीस किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर लिया था एक टोल प्लाजा के मुताबिक। तो इसकी स्पीड गैस की जा रही है कि दो सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार इसकी हुई होगी। जब डीजल टैंकर अपना एकदम यू टर्न ले रहा था तो वहां पर ROLLS ROYCE एकदम कंट्रोल इसने लूज किया और वहां पे इसने टैंकर में दे मारी। ये देखो इसके दोनों पहिए हमारे वहां पे पड़े हुए थे। इसमें दो जने यहाँ पे एक्सपायर बताए जा रहे हैं भाई। एच आर पचपन गुड़गांव की ये गाड़ी थी।
ये दो सौ साठ किलोमीटर के प्रति घंटा से आ रहा था, एक मिनट में पंद्रह किलोमीटर जा रहा
कौन
गाड़ी
था।
गाड़ी वाला?
छोटी गाड़ी वाला जो ROLLS ROYCE वाला
ये गाड़ी वाला दो सौ साठ की स्पीड से।
दो सौ साठ
किलोमीटर प्रति घंटा, एक मिनट में पंद्रह किलोमीटर जा रहा था।
दो सौ साठ किलोमीटर।
लगाओ ना थोड़ा हाथ लगाओ यार।
तो फिर ये क्या कर रहा था, ये क्या कर रहा?
अरे लगा, ये तो हमारा टर्निंग कर रहा था, ये हमारा नहीं, इधर से इधर से रहा था उधर से आके मार।
अच्छा ये यहां से मुड़ रहा था। अच्छा उधर से आके मुड़ रहा था, उसने ऐसे मारी है।
हाँ
हाँ, वो स्ट्रेट आ रहा था, ये यू टर्न ले रहा था।
ये यू टर्न सुन रहे हो भाई?
वहां से ट्रक आया यहाँ।
ये देख लो, मैं कहता हूँ टेस्ट मत किया करो, वो टेस्ट ही कर रहा था।
देख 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 रहे हो।
देखो गाड़ी की हालत है,
अब ROLLS ROYCE वाला भाई इतनी करोड़, दस करोड़, सोलह करोड़ whatever amount is, वो चला रहे थे, वो तो बच गए, लेकिन दो सौ
हट जाइए आप लोग, उधर उधर चलिए, जो भी करना है कीजिए, आप उधर से कर।
चल रहे हैं जी, चल दो सौ दो सौ कह रहे हैं जो भी कर रहे हैं उधर से करिए। देखो भाई क्या हाल हो गया यार, दो सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ROLLS ROYCE चलाने का नतीजा आप देख सकते हैं यहाँ पे। दिल दिल दहल वो होता है भाई, गाड़ी की हालत देख के कसम से, आग कैसे लगी होगी, बचे कैसे होंगे टकराते, क्या पता इसमें डीजल टैंकर है तो इस वजह से कुछ हुआ होगा।
खील खील उड़ी पड़ी है।
एक्चुअली इसका मैं पूरा इंसिडेंट बताऊं आपको, ये एक्सीडेंट हुआ कैसा है अकॉर्डिंग टू एन एच ए आई वाले। तो ये गाड़ी आ रही थी भाई इधर से दो सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, ये बता रहे हैं कि इतनी स्पीड थी इसकी। ये ले रहे थे यहाँ से यू टर्न, ये जो ट्रक था ये यू टर्न ले रहा था ऐसे करके, और इसने एकदम उसमें भड़ाक जैसी मारी है और ये यहाँ के पड़ा है ट्रक, और इसका जो एक्सल है वो उड़ के वहां पहुंचा है और इस गाड़ी में लगी है तुरंत के तुरंत यहाँ पे आग, जो आप यहाँ पे नीचे देख पा रहे हो। अभी इसको सीधा किया जा रहा है। ट्रक का भी एक्सल वेक्सल पूरा आप देखोगे नीचे जो रियर डिफरेंशियल वगैरह होता है पूरा खुल के वो हो चुका है। और इतनी बड़ी क्रेन यहाँ पे अभी इस ट्रक को लेने के लिए आई है, क्योंकि ROLLS ROYCE में तो कुछ भी नहीं बच पाया है।
जैसे घूम रहा हो ना, ये हम अगले एक्सल में टक्कर लगी है, वो निकल के जब भगवा गए, जैसे यू टर्न लिया ना, जब एक्सल भगवा को निकल के देख कितनी दूर फेंको, पचास मीटर दूर मारा फेंक के देख ले।
हाँ हाँ, जैसे यहाँ से ये यू टर्न ले रही है गाड़ी, हाँ तो ये ऐसे यू टर्न ले रही थी और ऐसे देखो यहाँ से इतनी तगड़ी गाड़ी, इतनी हैवी, वहां पे एक्सल जाके पड़ा है इसका ट्रक का। आगे देखोगे आप कोई भी इसका टायर,
एक्सीडेंट यहाँ से स्टार्ट हुए होगो, अब तू लगा ले जहाँ पे ब्रेक लग रही है, वहाँ यहाँ का पचास और पचास सौ मीटर एक्सल, सौ मीटर के लगभग।
हम्म हाँ यहाँ पे ब्रेक, वाह वाह भाई साहब देख रहे हो पूरा। इसीलिए कहते हैं दो सौ साठ तो बहुत ज्यादा है, जहां एक सौ बीस की स्पीड लिमिट हो वहां दो सौ साठ।
तो हाँ हाँ देखिए आगे की साइड से देख, नीचे पर कच्चा उड़ा रखे हैं गाड़ी के, देख बड़ी गाड़ी के आगे नीचे देख, बहुत मजबूत रहे यू, दस दस इंची वे है भाई।
भाई उन्होंने खुद बताया, हम क्लेम नहीं करते हैं गाड़ी। यार ROLLS ROYCE है यार, मजाक थोड़ी है। जो बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन रहे उन पे जुड़े है ROLLS ROYCE, ऑडी, मर्सिडीज और ये B M W V M W तो आजकल दुनिया ले ले, जैगुआर वेगुआर, कोई भी जाके जमीन बिकी हो कुछ भी, ROLLS ROYCE वाला हमेशा वो दिखेगा।
हाँ
कहते हैं कि ROLLS ROYCE तो लेने के लिए पहले आपका बैकग्राउंड कुछ राजा वाला होना चाहिए कुछ, खैर अब तो वो चीज़ नहीं है मेरे ख्याल से, लेकिन आपका एक अच्छा सोशल बैकग्राउंड तो होना चाहिए पीछे, तभी आप एक ROLLS ROYCE को अफोर्ड कर पाते हो। कोई बंदा भाई तगड़ा ही होगा इसमें, लेकिन स्टिल दो सौ साठ चलाना तो अब इस पे बहुत ज़्यादा भीड़ होने लग गई है, तो वो सेफ बिल्कुल भी नहीं रहता है। लेकिन वही है ना भाई, जिसका टाइम आता है उसको कोई ना कोई बहाना ना मिल ही जाता है, फिर चाहे ROLLS ROYCE हो या फिर भाई कोई आपकी मारुति स्विफ्ट ही आप क्यों ना चला रहे हो, सब ऐसी कंडीशन में आपको मिलेंगी। कोई बता नहीं सकता अभी फिलहाल इसको देख के कि भाई ये हमारी ROLLS ROYCE थी, हमारी तो क्या ही थी, मतलब जिनकी भी थी। और भाई मैंने तो ROLLS ROYCE जिंदगी में पहली बार ये ऐसी हालत में देखी है, मतलब रोड पे चलती और तो कई बार देख ली होगी, लेकिन ऐसे खड़ी हुई जिंदगी में पहली बार देख रहा हूँ, वो भी ऐसी हालत में, यकीन ही नहीं हो रहा आंखों को। ये वन एक्स में इसके कितने बड़े कैमरे पे, आईफोन के पे तो आ भी नहीं रही है, अल्ट्रा वाइड करना पड़ रहा है तब जाके गाड़ी आ पा रही है कि कितनी बड़ी होती है। और इस साइड से लगी है, जैसे ट्रक वहां से घूम रहा था तो एकदम इस साइड से मारी है, पूरी मुंह इधर हो गया इसका। वो तो मेरे ख्याल से बाहर जाके पड़े होंगे जो भी इसके ड्राइवर वगैरह होंगे ना, वो बाहर।
यार जब पचास सौ मीटर गाड़ी, पचास मीटर गाड़ी आ गई यार, पचास मीटर टायर आ गया, अगले ड्राइवर को का हाल होगा जो हम तो बैठे होंगे।
सही बात है, वो तो उनको तो एकदम अनएक्सपेक्टेड क्या ही हुआ,
ये तो पता ना।
गाड़ी ना हो किसी कुछ भी कुछ भी नहीं, उसमें मर रहा है।
इसमें कुछ भी नहीं हुआ। वही तो मरेगा ना कमर्शियल वाला। अब इसमें भी मरने लग गए दस दस करोड़ की, तो इससे ऊपर तो आता भी क्या है, फिर तो आदमी क्या ही लेगा। और इसके सेफली यार आग लग गई, इसमें स्टील बच गए। और ये इसकी डायरेक्शन क्यों बदल दी यार? अच्छा वो रोड पे आ रहा था इसलिए कर दिया, खैर रिपेयर होने की हालत में तो अब ये भी नहीं है।
खैनी खैनी वाले मालिक के लड़के थे, चैनी खैनी जो कुबेर खाते हैं वो चार थे इसमें, चार बंदे थे, चार जने, चारों सेफ, चारों सेफ,
चार जने थे, चारों सेफ। यार गाड़ी है भाई, बिल्ड क्वालिटी तगड़ी है यार, बट स्टिल।
चारों सेफ थे। और इसमें से निकलने के बाद में जब आग लगी इसमें से भाग गए, खिड़की खोल खोल निकल गए।
अच्छा निकल गए, फिर उनको बचाया कैसे गया, रेस्क्यू कैसे करा?
वो तो अलग ही निकल गए इसमें, सही सलामत, कोई दिक्कत नहीं हुआ, कोई थोड़ी बहुत लगी थी।
उनको चोट वोट भी नहीं लगी कोई भी, अपने आप निकल के भाग गए जैसे ही लगा। लेकिन फिर उसके बाद आग लगी इसमें, आग कैसे लगी फिर एकदम?
इसमें डीजल का टैंकर है ना।
अच्छा ये डीजल के टैंक में से डीजल इस पे लगा होगा, फिर उसके बाद आग लगी होगी, और ऐसी आग लगी है कुछ भी नहीं बचा है, पूरी गाड़ी खत्म हो ली है। तो कृपया करके सेफ्टी से चलाएं, आराम से चलाएं, ड्राइव स्लो, हम तो आपको यही राय देंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.